ओम सिरी गनीशाय नमदूस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दूस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 सितंबर शनिवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन तुला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो जीवन साती से आज आपको शेहुग पराप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाय के दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाय से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विद्ध्यार्तियों को भी उच्छ सिख्षा प्राप्त करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिख्षा की कामना पूरी हो सकती है ज्यादोस्तो कारे च्छेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको नेने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कारे इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ती प्राप्ती के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं जिए दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, परिवारिक जीवन में उल्लास में वातावर्न रहेगा, सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा, मित्रों से सैयोग मिल सकता है, यदि आप घर परिवार के साथ क तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रैतन कर सकते हैं, या किसी के साथ मिलकर कारण वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं, या आप किसी तरह का कोई निवेश करने का मन बना रहे हैं, तो भी आप कर सकते हैं, जिससे आपको काम्याभी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं, दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने करेचित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्ने पहलूँ पर अधिक समय देने के कारण अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्ने था आपके काराले में आपको परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है कार्य सपलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवश्चता होगी साथि साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रबंद पहले से ही तेयार करना चाहिए ताकि प्रतिकूल समय में परिसानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहा सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेत्र में भी काम के अधिक्ता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी परदोर के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम वानी पर सेयम रखे अनियता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तभी आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी वरत दी होगी जैदोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रैतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं, आज का दिन आपके लिए बहुती लकी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवस है केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारोबार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब के इस्तिती रहेगी विध्यर्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेश कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे च्छेत्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी चिस्ति रहेगी नौकری में भी तरक्की के योग आप के लिए बन रहे हैं जिस से आप का मन बहुती प्रशन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशे सुरूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुरूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे सुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद अपनी श्रद्ध के नुशार अपनी सामर्थ के नुशार उड़द की दाल को अपने सर के ऊपर तीन बार उल्टा घुमा कर कोई को खिलाएं जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लए ही है समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही शुबफलों की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कारने बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशनिदेव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद